नमस्कार व्यूअर्स, मेरा नाम रत्नाकर राव है और आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ मीर हसन की सबसे मशहूर मसनवी सहरुल बयान का खुलासा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। किसी मुल्क में एक बादशाह था जो अपने इंसाफ पसंदी और दिलेरी की वजह से अवाम के दरमियान मशहूर था। उसे हर तरह का ऐश हासिल था, मगर वह औलाद की नेमत से महरूम था। उसके परेशान होने की असल वजह यही थी। उसने फ़ैसला किया कि अब जो बची हुई ज़िंदगी है बादशाहियत छोड़कर खुदा की इबादत में गुजारा जाए। नजूमियों और ज्योतिषियों को बुलाकर मशवरा किया तो नजूमी और ज्योतिषियों ने बादशाह के यहाँ औलाद होने की पेशनगोई की और यह भी कहा कि बच्चे को बारह साल हिफाजत से रखा जाए, क्योंकि बारहवें साल आफात व मुश्किलात से दो चार होगा। गो लड़के की जान को कोई ख़तरा नहीं होगा, मगर कोई परी उस पर आशिक होगी और उसे उड़ा ले जाएगी। नजूमियों की पेशनगोई सही साबित हुई और बादशाह के यहाँ एक खूबसूरत बेटा पैदा हुआ, जिसका नाम बेनज़ीर रखा गया। यही बेनज़ीर इस मसनवी का हीरो होता है। सारे मुल्क में खुशियाँ मनाई गई और बादशाह शहज़ादा बेनज़ीर के लिए अलग से एक महल बनाते हैं और एक खूबसूरत बाग में उसकी तालीम व तरबियत होती है। बादशाह को नजूमियों की कही हुई तारीख याद ना रही। बादशाह ने इस ख्याल में कि बारह साल मुकम्मल हो गए हैं, जबकि बारह साल मुकम्मल होने में एक दिन बाकी रह गया था। बादशाह ने शहज़ादे को वापस महल में बुला लिया और जश्न का माहौल होता है। जश्न से वापस आने के बाद शहज़ादा अपने वालिद से महल के बाला खाने में रात गुजारने का अहताम किया। इत्तेफाक से यह रात बारहवें बरस में शामिल थी। चुनांचा नजूमियों के कहने के मुताबिक माहरूख नामी परी का उधर से गुजर हुआ। शहजादे को देखकर वह परी उस पर आशिक हो गई और उसे उड़ाकर परिस्तान ले गई। महल में सुबह जब शहजादे को ना देखा गया तो चारों तरफ कोहराम मच गया। माहरूख परी दिन भर शहजादे के साथ रहती, उसकी देखभाल करती, मगर शहजादा हमेशा गुमसुम उदास रहता था।
माहरूख परी बेनज़ीर का दिल बहलाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करती, मगर वह हमेशा उदास ही रहता था। माहरूख परी शहजादे की मायूसी और उदासी को दूर करने के लिए उसे एक कुल का घोड़ा सैर तफरी करने के लिए देती है। शहज़ादा रोज़ाना सुबह और शाम सैर तफरी के लिए जाता और शाम को वापस लौट आता। एक दिन शहज़ादा तफरी करते हुए शहज़ादी बदर मुनीर के महल से गुजरा। यही बदर मुनीर इस मसनवी की हीरोइन होती है। जब शहज़ादा बेनज़ीर और शहज़ादी बदर मुनीर की नज़र एक दूसरे पर पड़ती है तो दोनों एक दूसरे पर आशिक हो जाते हैं। दोनों रोज़ाना बाग में मिलने लगे और दोनों में प्यार हो गया। माहरूख परी को दोनों के इश्क की खबर एक देव जो कि सफ़ेद होता है उसके ज़रिए पता चलता है। परी यह सुनकर बहुत गुस्से में हो जाती है और शहज़ादा बेनज़ीर को पकड़कर एक चाहे अलम नामी कुआं में कैद कर देती है। यह चाहे अलम कुआं कोह काफ में पड़ने वाले रास्ते में है। उधर बदर मुनीर परेशान है कि आखिर शहज़ादा बेनज़ीर मुझसे मिलने क्यों नहीं आता। वह रात को बहुत परेशान रहती और ख्वाब देखती है कि शहज़ादा बेनज़ीर एक कुएं में कैद है। वह यह बात अपनी सहेली और कनीज नजमुन्निसा को बताती है और नजमुन्निसा जोगन बनकर शहजादे की खोज में निकल पड़ती है। रास्ते में नजमुन्निसा की मुलाकात जुनू के बादशाह का बेटा फिरोज़ शाह से होती है और फिरोज़ शाह नजमुन्निसा से इश्क करने लगता है। नजमुन्निसा उससे एक शर्त पर मिलने का वादा करती है कि तुम शहज़ादा बेनज़ीर को ढूंढने में हमारी मदद करो। उधर फिरोज़ शाह सारे जिन्नों को बुलाकर बेनज़ीर को ढूंढने में लगा दिया। जब फिरोज़ शाह को मालूम होता है कि माहरूख परी ने शहज़ादा बेनज़ीर को कैद करके रखा है तो उसने उसे धमकी दिया कि मैं तुम्हारे बाप को बता दूंगा कि तुमने एक आदमजात को कैद करके रखा है। इस तरीके से नजमुन्निसा फिरोज़ शाह की मदद से शहज़ादा बेनज़ीर को चाहे अलम से माहरूख परी की कैद से आज़ाद कराती है। फिरोज़ शाह और नजमुन्निसा शहज़ादा बेनज़ीर को लेकर बदर मुनीर के महल में आते हैं और बदर मुनीर बेनज़ीर को देखकर बहुत खुश होती है। बदर मुनीर के वालिद मसूद शाह बेनज़ीर की शादी बदर मुनीर से और फिरोज़ शाह की शादी नजमुन्निसा से करा देते हैं और फिर खुशी खुशी शहज़ादा बेनज़ीर शहज़ादी बदर मुनीर के साथ अपना मुल्क चला जाता है। तो यह था सैरुल बयान का मुख्तसर सा खुलासा। शुक्रिया।